अगर आप अपाईज हो और आपको सेयल किलर से बदला लेना है तो आप क्या करोगे इसी एक इंटरस्टिंग कंसेप के साथ आज की मूवी आती है आज में करने वाला हूँ दफाइव ये 2013 की कोरियन मूवी है ये एक रिवेंच थिलर है तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन कैरेक्टर एना हमें दिखती है एना के जॉब पर होती है एना को जॉब जो होता है इसे वो ब्लॉक्स किरा कर अलग-अलग डिजाइन्स बना सकती है वो टीवी कंपनी के लिए ये सब करती है अब हमें एना के फैमिली दीखती है इसमे एक ब्यूटिफुल लाइफ के शुरुवात एक नए घर में वो करने वाले होते है अब नेक्सिम में हमें एक आदमी स्टीट से जाता हो दिखता है वो एक सुमसान जगात है यहाँ पर एक प्रोस्टिटूट होती है उसे उठा लेता है और अपने घर लेकर जाने वाला होता एक आदमी स्टीट को उठा लेता है अना खास्बन यहाँ सिगरेट लेता है पर इसके लिए वो मना कर देती है डॉटर जब शॉपिंग कर रही होती है तो इस प्रोस्टिटूट को देख लेती है यह दोनों सेमी एज की होती है और यह दोनों एक की स्कूल में पढ़ती है यह इसकी ही क्लास्मेंट होती है यह सिर्फ 14 एसकी होती है जब डॉटर उसकी फ्रेंड से पुछती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो तो वो कहती है कि उन्हें अंकल के साथ मैं आई हुई हूँ जिस आदमे ने इस प्रोस्टिट को उठाय था उसे अपने अंकल बुला दि अना हमने डॉटर से पुछती है कि वो कौन थी तो वे बता देती है अपने अंकल के साथ आई है यह भी उससे गही थी है यहाँ एना इस आदमी को देख ली थी है अब हमें नेक सिन में यही प्रोस्टिडूट और वो आदमी दिखता है यह टेबल वर पड़ी होई होती है यह जो आदमी है यह एक्चुल में सिरेल किलर होता है इसने टेबल पर उसे बान दिया होता है और उसको वो काट रहोता है नेकस दिन सुबा एना की डॉटर का पर्ट्रे होता है इसका केक लेने के लिए वो एक बेकरी में आते है एना की डॉटर को एक स्पेशल केक अब जो एक किलर है इसे प्रॉलम हो चुकी है जिस लड़की को उसने मारा है इसे ले जाते हुए एना की डॉटर ने देख लिया है यह सिजुएशन उसे हैंडल करनी होती है एना को कहता है कि वो तुमसे मिलना चाहती है वो मेरे घर पर है क्या तुम उससे मिलने चलोगी अगर तुम्हें ट्रांसपोर्ट का प्रॉलम होगा तुम्हें तुम्हें चोट दे सकता हूँ एना की डॉटर कहती है कि मुझे आज ज़रा लेट हो रहा है एना की मदर भी वहाती है मदर के पास फिर वो चली जाती है यह दुनों जब जा रहे होते है तो इनकी नंबर प् जाती है तो उसे देखता है कि वहाँ एक डिजाइन बनी हुई है एना ने बॉक्स की ट्रिक की होती है यह ट्रिक जब खतम हो जाती है तो इसके लास्ट में एक अच्छा सा मोबाइल होता है यह देखकर एना की डॉटर बहुत ही खुश हो जाती है रात में जब एना और ए एना यह सब देख लीती है एना बहुत ही जादा गुस्सा हो जाती है क्योंकि अपने हस्बंड को उसे स्मोक नहीं करना देना होता एना गुस्से गुस्से में ही शावर में चली जाती है उसे कुछ आवाज है सुनाए देती है जब बहार आती है और पानी पीती है तब किलर उसके पीछे खड़ा हुआ होता है। ये खॉल में देखती है तो उसका हस्वन और उसकी डॉर्टर तोनों खायल पड़े हुए है। ये किलर फिर उसको भी जखमी कर देता है। ये अलाम बजाने की कोशिश कर दी है पर ये कर नहीं पाती। इसके बाद एना हमें डिरेक्ली होस्पिटल में दिखाई गई है। एना का ब्लड डाइब आरेच ओ होता है। डॉक्टर जब ये देखता है तो कहता है कि बहुत ही कम लोगों का होता है। यानि कि जो ब्लड एना को लगने वाला है वो भी कम ही आवलेवलों का। डॉक्टर जोता है इसका अलग अजेंडा इसके बिच होता है। किलर उसके डॉक्टर उसके हस्बन को मार रहा था यह सब वो देख रही होती है डॉक्टर उसके पास आकर कहता है कि यह बहुत ही सौरी हूँ मुझे यह नहीं करना चाहिए पर मेरे पास कोई आप्शन ही नहीं है अगर मर जाती है तो उसके औरगन इसकी डॉक्टर को मिल सकते है यह इंजेक्शन उसे देने ही वाला होता है तब ही एना उसका हाथ पकड़ लेती है यह फिर से होश में आ जाती है एना की जीने की चाहत यह बहुत ही जादा होती है क्योंकि अब उसे बदला लेना है इस सीरियल केर से अब नेक सिन में हमें दिखता है कि दो साल गुजर चुके है अना विलचेर पर है क्योंकि वो चल नहीं सकती है उसकी हेल्प करने के लिए हाईजिंग नाम की उसकी एक फ्रेंड है यह दोनों एक बेकरी में होते है यहाँ एना फिर से वही केक दिखती है जो उसकी डॉर्टर को चाहिए था यह केक को वो बाई कर लेती है हाईचन जो कारेक्टर है यह बहुत ही चीरफुल है बेकरी के शौप उनर को कहती है कि आप आईजे इसके लिए कुछ डिसकाउन मिल जाएगा बेकरी के शौप उनर को बहुत ही बुरा वो महसूस करा दिये और वहाँ से अल्कॉल वो ले लेती है यह फ्री में लेती है इसके लिए इसे पहुत ही ज़्यादा खुशी होती है एना जब पहार आती है तो उसे दिखता है कि जैसे सीरियल किलर था वैसा ही दिखने वाला एक आदमी स्टीट से जा रहा होता है वो फिर अपने वील चेर से आके जाती है उसके हाथ में चाक होता है उसे वो मारने वाले होती है तब उसका face वो देख लेती है यह serial killer नहीं होता Hygene और Anna फिर हमें पुलिस station में दिखते है पुलिसे से कहती है कि तुम ऐसा नहीं कर सकती बहुत जारा complaints Anna के आते है यह हमेशा वो करती रहती है पुलिस कहती है कि हम तुम्हारे daughter के killer को ढूण लेंगे Anna और Hygene को पुलिस जो भी बता रही होती है यह हमेशा से पता होता है एकी बात हो हमेशा कहती है तो यह उनके पीछे बोलती है इनको पुलिस पर अब थोड़ा सा भी विश्वास नहीं होता Anna अपने घर आती है उसे Hygene का साथ नहीं चाहिए होता पर Hygene भी उसके पीछे पीछे उसके घर पर आ जाती है Hygene गौड पर बहुत ही बिल्यू करती है Anna को भी प्रे करने के लिए वो बोलती है Anna के जो लेटर सुते है यह Hygene के पास आते है Government को Hygene का address उसने दिया होता है Hygene फिर उसके लेटर उसे वापस कर देती है Anna को बहुत irritating लगने लग जाती है तो उसे जाने के लिए वो बोलती है अब हमें दिखता है कि Anna रात में एक लाइटर ढूंड रही है जो serial killer था उसने उसके husband का लाइटर ले लिया था अगर वो इंटरनेट पर यह serial कर रहा होगा तो इस lighter को ढूंड रही होती है यह एक limited edition का lighter होता है तो इसके पास यह सब होती है जब रात में एक buyer से वो बात करने लग जाती है तो उस lighter के बारे में बोच्छती है पोच्छती है कि क्या उस पर कुछ carvings वगरा है वो गहता है कि हाँ उस पर don't smoke dare यह लिखा हुआ है यह अब जो करना हो जाती है यह message जहां से आ रहे है इसका IP address वगरा सब लिख लेती है यह इससे मिलने के लिए बुलाना चाहती है पर जो sale करने वाला होता है यह इस conversation से exit कर लेता है एना फिर रात में एक सुमसान जगा पर हमें दिखाए कई है वो कुछ पैसे गुंडों को देती है और वो gun buy करना जाती है यह अकेली है और wheelchair पर है इसलिए गुंडे वापस आती है इसे मारते है और उनकी gun भी वापस ले लेते है एना इसके लिए कुछ भी कर नहीं पाती रात में हाईजिन फिर से एना के पास आती है चोके एक उन्होंने buy किया था अब वो इसे light करते है हाईजिन फिर एना को समझाती है यह जो मैं prayer करती हूँ यह सिर्फ मेरे लिए करती हूँ हाईजिन को breast cancer था उसका पदी जो था इसे छोड़ कर चला गया था यह बहुत ही pain में है और इसे जीने के लिए सिर्फ 3 महीने है यह कहती है कि prayer करने से मुझे बहुत अच्छा लगता है वो एना को भी कहती है कि अभी भी तुमारे पास बहुत साइज चीज़े है जिसके लिए तुम grateful हो सकती हो तुमारे और्गन से तुमारे body है यह healthy है तुम paralyzed हो पर इससे जादा कुछ फरक नहीं बढ़ता तुम God को इन सब चीज़ों के लिए अभी भी thankful हो सकती हो एना फिर internet पर organ donation के बारे में साच करती है एक सूबा जिस doctor ने उसे मारने के कोशिश की है उसे वो बुलवाती है उससे कही थी कि मुझे list चाहिए जिन लोगों को organs चाहिए इन सब लोगों कि मुझे list चाहिए वो खेहती कि मुझे पाच लोग चाहिए इसमें पहला जो है ये किसी के भी घर में घुश सकता है और चीज़े बना सकता है ऐसा कोई चाहिए दूसरा hacker चाहिए तिसरा किसी को भी मार सकता है पूलिस का background जिसका होगा वैसा एक आदमे चाहिए एक डॉक्टर उसे चाहिए और ये पाच ही होती है इसलिए इस movie का नाम The Five है डॉक्टर उसे पुछता है कि इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा ये खेहती है तुमारे डॉक्टर को औरगन चाहिए ये उसे life दे सकती हो यानि ये एना अपने आपको मार देगी और ये उसके औरगन निका कर अपने बेटी को लगा सकता है ये जो बाकी तीन लोग है इन्हें भी औरगन्स शेहिए तो अपने औरगन्स इन्हें देने वाली होती है इसका ब्लान होता है इन सब लोग की help लेकर अब वो serial killer को मारने वाले होती है अब Anna को यह जो लोग लगने वाले है यह सब दिखाये जाते है इसमें से पहला जो है पुलिस के background वाला है इसकी wife बिमार होती है और उसे organ लगने वाला होता है उसकी wife जो हला है इसके लिए उसको ही वो blame करती है यह उसका हमेशा खयाल रखता है next character जो है यह गैंग के लिए काम करती है यह एक hacker होती है इसकी mother के operation के लिए इसे organ लगने वाला होता है इसके बात जो होता है जो breaking कर सकता है इसे अपने लिए organ चाहिए होता है जब Anna इन सब लोग के पास जाती है और इन्हें समझाने के कोशिश करती है पर इस पर कोई भी believe नहीं करता Anna फिर doctor को call लगाती है उससे कहती है अगर तुम्हें लगता है कि हमारा operation successful रहना चाहिए तो तुम्हें भी इस पर cooperation करना पड़ेगा जो सब लोग है इन्हें doctor भूलवाता है इन्हें सब को जो समझाता है यह जो deal है यह करने के लिए अब doctor बता रहा है तो यह मान जाते है हैकर को Anna फिर IP address दे देती है हैकर को अपने boss से यह सब करने के लिए help चाहिए होती है यह जब उसके boss के पास जाती है तो उसका boss उससे demand करता है उसे इससे intimate होना होता है हैकर के पास कोई option नहीं होता तो इसके लिए हो मान जाती है अब जब awareness का address मिल चुका है तो वहां breaking करने के लिए तो इससे खोल सकता है इस आदमी को भेज देती है इसका नाम glass eye होता है यह जब घर के अंदर गुश जाता है तो उसे lighter मिल जाता है जिसका यह घर था इस आदमी का टेहो फिर रात में पीछा करता है उसे taser से tease करता है और घर पर लेकर आता है एना जब इससे देखती है तो एक killer नहीं होता इससे वो बान देती है यह जब भोश में आता है तो इससे सवाल भुशने लग जाती है इससे वो डान रही होती है अगर इसने कुछ questions का answer नहीं किया तो उसे मार देखी यह फिर उसे कहता है कि मैं taxi driver हूँ यह जो lighter था एक client का गीर गया था इस client का location वेगरा सब कुछ वो बता देता है जिस shop से एक killer आया था इस shop का नाम भी उसे बता देता है एना फिर इसे छोड़ देती है एना सब को कहती है कि जिस आदमी को तुमने ढूंडा है यह गलत है इन्हें और भी अब काम करना पड़ेगा यह इससे खुश नहीं होती टेहो डॉक्टर के पास जाता है उसे जब situation होई है यह सब समझाता है टेहो डॉक्टर से कहता है कि मैं ही directly एना के पास जा सकता हूं उसे मार कर अब उसका organ निकाल सकते है इसके लिए डॉक्टर भी मान जाता है यह करने के लिए एना के घर पर जब टेहो आता है तो वहाँ हाईजिन होती है यह वहाँ करनी बाता जब हाईजिन वहाँ से चली जाती है तब taxi आ जाती है उसका जो chance होता है वो चला जाता है एना को hacker call लगाती है उसे वो मिलनी के लिए बुलाती है एना जब वहाँ जाती है तो hacker का boss भी उसके साथ होता है hacker अपने boss की help लेकर एना के organs निकालने वाले होती है इसका boss जो होता है यह बहुत ही घटिया होता है इसका अलगी plan होता है यह इन दोनों के organs जेल करने वाला होता है यह दोनों फिर रेजिस्ट करती है पर टेहो वहाँ आ जाता है इन दोनों को वो बचा लेता है एना को टैक्सी से पीछा ही कर रहा था यह सब लोग एकी room में फिर मिलते है जो सब situation अप हो कही है इस पर वो discuss करते है एना फिर उन्हें एक गोली दिखाती है वो कहती है कि अगर मैंने एक गोली ले ली तो मेरे सब organs खराब हो जाएगे यह किसी को भी काम में ने आएंगे अगर मुझे फिर से तुमने मानने के कोशिश के तो मैं ले लोगे वो फिर उन्हें उसके पुराने घर पर लेकर आती है इस सिरियल गिलर ने कैसे उसके हजबन और उसके डॉटर को मारा है यह सब उन्हें कहती है इन सब को बहुत ही बुरा लगता है और इसे पुरी तरीके से मदद करने के लिए वो रेडी हो जाते है ट्रैवर ने एना को सिरियल गिलर को उसने कहा चोड़ा था इसका पता दे दिया था जिस शौप में हो गया था इसे वो भी मालू में हैकर की मदद से वहाँ से वो कस्टमर बेस निकाल लेती है हर नंबर पर वो कॉल करती है इसमें से एक नंबर हैकर का होता है जब उसे कॉल करती है तो उसका आवास पहिचान लेती है इसके बाद नेक सिन में हमें सिरियल के लिए दिखता है एक और दुसरी लड़की को उसने अपने घर पर लाया होता है इस लड़की को पता चल जाता है ये कुछ गलत उसके साथ करने वाला है वो हाँ से भगने ही कोशिश करती है इससे पकड लेता है इससे वो मार देता है जिस लड़कीों को मारता है इन्हें वो छोटी सी डॉल में करणवर्ट कर देता है येने कहता है कि अब तुम फिर से बॉन होगी और बहुत ही ब्यूटिफुल बन जाओगी ये अपने आपको आर्टिस समझता है लास आय और एना दोनों सीरियल किलर के घर के बाहर फिर बेट जाते है ये गाड़ी में होते है और एक किलर बाहर निकलता है लास आय उसे बुछता है कि क्या ये यही है ये कहती ही कि मुझे ठीक से उसे देखना पड़ेगा किलर नोटिस करता है कि सचपी से अस वियाय का लिया आया ये खिड़की से अंदर जाकता है अना अब इसे अच्छी तरह कैसे देख लेती है और इसे पैचान लेती है ये जो कारक की क्लास्स होती है इस वर फिल्म चड़ाई होती है वो अंदर देख नहीं पाता पीछे से वो देखने कोशिश करता है पर ये दोनों जूख जाते है जब एक किलर चला जाता है तो क्लास आये अना को घर में गुषने के लिए मदद करता है जब एक घर में जाती है तो बहुत सारी डॉल्स देखती है यानि कि बहुत सारी लड़कियों को उसने मार दिया है वो अपनी डॉडर का फोन और उसका नेकलेस ये सब चीज़े देखती है जो किलर होता है उसकी कुछ चीज़े घर पर रह जाती है थोड़ी दर में फेसे घर में वापस आता है और एना वहा होती है एना वही चूप जाती है ये जब सब चीज़े दिखता है तो इससे लगता है कि यहाँ कुछ कड़ बड़ है वह सब चान ले लग चाता है ये दोर पर नौक आ जाती है ये नौक ग्लास आय की होती है ये इस से कहती है लासाय कहता है कि यह बहुत देंजरस है हमें नहीं कर सकते हमारी जो डील हुई थी इसके बारे में तुम सोचो एना भी कहती कि ठीक है तुम ऑपरेशन के लिए रिडी रहो एना फिर अपने फ्रेंड हाईजिन से मिलने जाती है हाईजिन हमेशा अपने घर पर उसे स्वीट लगता है पर जब तुम रिवेंश ले लेते हो तो पूरी लाइफ तक तुम्हें हंड करता रहता है तुम मरने के बाद फिर हैल में चली जाती हो एना कहती है कि वेसे भी मेरी लाइफ हैल ही है जो मैं मैं मैसूस कर रही हूँ कि कुछ हैल से कम नहीं है नेकसिन में में सिरील किलर एक आर्ट गैलरी में दिखता है यह एक डॉल्स का बड़ा आर्टिस्ट होता है इस पर डेहो नज़र रग रहा होता है रात में क्लास आये को बुरा लगता है कि एना की डॉटर का नेकलेस उसे मिलना चाहिए वो फिर फिर से किलर के घर पर आ जाता है किलर के घर पर CCTV कैमेराज होते है और किलर यह हमेशा अपने मुबाइल से देख सकता है किलर यह नोटिस कर लेता है और वहाँ से चला जाता है डेहो उस पर नज़र रहा होता है पर अपना जो कोट होता है ये दूसरे को पहना देता है याने कि डेहो को लगता है कि ये killer अभी भी वही है killer फिर घर पर आता है और glass को मारता है उसे वो बान देता है और उसकी सब चीजी देखता है इसके pocket में इसे वो necklace मिलता है killer उसे पुछता है कि ये necklace किस के लिए है ये कहता है कि मेरे daughter के लिए है जब glass eye की family photo देखता है तो इस family में उसकी daughter नहीं होती इसे फिर शख जाता है और भी जब ये जानता है तो killer को उसके ही घर का address लिखा हुआ मिलता है अब इसे शख जाता है कि कोई उसे मारना जाता है glass eye का वो murder कर देता है जिस कागर्स पर address लिखा हुआ था वो prescription letter का था जो एक killer है जहाँ भी वो murder करता है वहाँ से बहुत सारी चीज़े लिख राता है ये चीज़े उसने एक जगा पर रखी हुए होती है पता निकालने लग जाता है उसके hospital से ये उसका पता निकाल भी लेता है उसका phone number भी से मिल जाता है ये IANA को call लगाता है तो और कुछ भी नहीं बोलता Deho को पता चलता है कि जो killer है वहाँ था ही नहीं Deho glass eye को call करता है उसका phone नहीं लग रहा वो फिर एना के पास आता है उससे कहता है कि किलर को तुमारे बारे में पता चल चुका है अब हम उसे हंड नहीं करें तो वो हमें हंड कर रहा है तुम्हें एक सेव जगा पर चला जाना चाहिए वो कभी भी तुमारे घर में आ सकता है एना जो होती है उसका एड्रेस उसने गलत दिया होता है एक्च्छल में हाईजिन जा रहती है वोही का एड्रेस उसने दिया होता है यह किलर फिर हाईजिन के पास आ जाता है हाईजिन को धमकाता है एना के एड्रेस पुछता है पर हाईजीन की फैमिली को भी इस किलर ने मारा था अब वो इससे कुछ भी इनफॉर्मेशन नहीं देने वाली तो किलर उसको भी मार कर चरा जाता है डॉक्टर, हैकर, डेन हो और एना ये सब अब मिटिंग कर रहे है एना हैकर से बुझती है कि मुझे सिर्फ उसका नहीं लोकेशन दे दो बाके जो सब हो का वो मैं देख लूँगे अब तुम लोगों को इसमें इन्वाल नहीं होना चाहिए लासाय मर गया है तो ये बहुत ही डेंजरस है किलर का फोन बनोता है तो हैकर उसे हेल्प नहीं कर सकते अब हमें डेव अपनी वाइव से मिलता हो दिखता है डॉक्टर अपनी डॉटर से और हैकर अपनी मदर से इनको अपने चाहने वालों के लिए बहुत ही बुरा लग रहा होता है नेकसिन में आमें एना क्रिमेटोरियम में आई हुई दिखती है किलर उसे ट्रैक करता हुआ वहाँ आ जाता है यह उसे बाहर निकालता है उसे कहता है कि मुझे याद है कि किस तरह से मैं तुमारे हजबन और तुमारे डॉर्टर को मार दिया था उसे बाहर एक स्टेर केस के पास लेकर आता है वहाँ से धकल देता है वहाँ डेहो भी आ जाता है डेहो एना को प्रोटेक करने के लिए उसका पीछा ही कर रहाता है तो वहाँ वह आ जाता है एना को बचा लेता है और किलर का पीछा करने लग जाता है ये बहुत दूर तक उसका पीछा करता है इन दोनों में fight होती है और Deho उसे बेहोश कर देता है इस killer को फिर वो एक जगा पर लिकर आते है डॉक्टर और Anna एकसाद होते है तो ये news Deho उसे बता देता है Deho जाए वहाँ आने के लिए बोलता है इस घर में आने के बाद Deho जब अपनी wounds देख रहा होता है तो वहाँ killer उठ जाता है इसे वो बेहोश कर देता है जिस table पर killer को एक machine से वो मारने वाले थे उसे table पर अब वो Deho को बान देता है machine on कर देता है और Anna को call लगाता है Anna फिर killer की घर पर पहुच जाती है उसकी जो सब डॉल से गिरा है इसे तेहसनेस करने लग जाती है इसका वीडियो बना कर killer को भेज देती है वो कहती ही कि इसे जाने तो वन्ना तुम्हारे जो सब डॉल से इन सब को मैं तबाह कर दूँगे ये killer फिर डेहो को छोड़ देता है उसे घर आने लग जाता है ये जब घर पर आता है तो Anna ने बहुत सारे बूबी ट्राप्स वहाँ बीचाई होते है एक दोरी पर इसका पेर पड़ जाता है तो एक arrow भी से लग जाता है जब एक killer अंदर आता है तो एक heavy चीज उस पर वो गिरा देती है यहाँ hacker और Anna दोनों होते है इनको लगता है बेहोश हो चुका है hacker उसके पास जाती है तो उसका पेर वो पकड़ लेता है उसे बहुत ही जखमी हो कर देता है hacker को छोड़ दे तो Anna फिर से उसकी डॉल फोड़ने लग जाती है killer को बहुत ही pain मेंसुस होता है उसके पास जाता है कहता है कि अब तुमारा खत्तम हो चुका है Anna कहती है कि तुम नक में सडोगे killer उसे मारी दिने वाला होता है डेहो वहाँ पोच जाता है इन दोने बहुत fight होती है और ये दोनों बहुत ही जाता जखमी हो जाते है ये दोनों unconscious होते है पर इसमें से killer उठ जाता है वो Anna के पास आता है Anna के पास एक lighter होता है जो killer है इसने एक बड़ी से doll बना ही होती है और अपना जो art है इसके लिए बहुत ही proud होता है इस doll को Anna ने already पेटर में गिला कर दिया होता है ये lighter जलाती है और fake दीती है ये जो doll है जलने जाती है killer को रोना आने लग जाता है वो वही foot foot कर रोने लग जाता है जब इसकी doll मिट जाती है तो Anna से कहता है कि मैं तुम्हें कभी भी फरगियों नहीं करूँगा Anna को मानने के लिए उसके पास आ रहा होता है पर ये जो doll है इसमें spikes होता है Anna ने इस तरह से इस doll को set up किया होता है कि इसकी string तूट जाए इसकी string तूट जाती है और ये जो spikes थे ये killer में घुश जाते है killer ये ही मर जाता है ये मर गया है पर Anna को अभी भी उसका जो pain है ये नम नहीं हुआ है वो कहती है कि इस तरह से इतना easy तूँम कैसे मर सकते हो ये रोने लग जाती है डॉक्टर फिर वहाँ आता है उसके पास एक injection होता है जिससे वो उसे मारने वाला होता है hacker और डेहो ये दोनों उससे कहती है कि अब इसे मत मारो अगर हमारी family को बता चला कि उन्हें organ किस तरह से मिले है तो उन्हें अच्छा नहीं लगेगा डॉक्टर अब मानने नहीं वाला होता वो injection लेता है ओएना के फास आता है उसे पूचता है उसे कहता है कि तुम समझ सकती हो कि मैं क्यों कर रहा हूँ अइना बोलती है कि मैं समझ सकती है में भी एक मदर थी मुझे पता है कि तुम क्या महसbons कर रहे हो डॉक्टर उसे injection देने वाला होता है पुर इसके हाथ कापने लग जाते है इंजेक्शन वो रख देता है अब ये वो नहीं कर सकता आयना खुद इंजेक्शन उठा लेती है और अपने आपको दे देती है रिमेंज लेने के बाद भी इसे जो सैटिसफेक्शन मिलना चाहिए था वो नहीं मिलाए और अपने फैमिली की बिना वो नहीं रह सकती है तो इसलिए अपने आपको मार देती है अब एंट क्रेटर सुरूल होते है और हमें पता चलता है ये डॉक्टर की बेटी अब हेली हो चुकी है हैकर की मदर भी जिन्दा है और जो day होता उसकी wife भी अब सही है इसकी wife अब pregnant है और दोनों अब बहुत ही खुश है यही movie खतम हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे like और comment ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहे तो तो फ्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया